नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वेड़ालावती में और सभी का फिर से एक बार हार प्राओर्दे कहाँ आफी सवागत किरता हूं तो दोस्तों आज की वीडियो में भी हम बहुती महत्पूर्ण जानकारी के बारे में बात कर रहे हैं और वो है एलाइट विशे से रिलिटेट तो यहां पर दोस्तों दो पॉइंट है एक पॉइंट है कि अभी हाली में विशेशक समीती का गठन किया गया था और उसका जो र देख लेते हैं कि विशेशक पрашक समीती ने क्या कहा था एक बार और सी एयंट समय सब्जेक्ट से आप सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट से मंस की है तो आप मांश्टर डिगरी की है आप में सिक्षभ भरतिक परेक्शा और दोस्तों नहीं परकार की सिफारेस आई है जिनके की microbiology, biotechnology या biochemistry तो मूल विशे नहीं रहे हैं, उनके allied subject रहे हैं, लेकिन graduation में उनके मूल विशे, biology याने की geology और botany न होने से काफी कुछ अभ्यरतियों को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है, लेकिन जिनके geology अत्वा botany subject graduation में हैं, और उन्होंने post graduation, microbiology, biotechnology, इत्यादी, biology क सहव विश्यों से की है, तो उनको निशित रूप से ballot करार दिया जाएगा, उनको verification से बाहर नहीं किया जा सकता, उनको इस प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा, चलि दोस्तों, ये तो नियम आया था, जो निर्ने समीती थी और विशेशग्यों की, और मैंने आप लोगों तो दोस्तों, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, कि इन्दा High Court of Madhya Pradesh at Gualier, WP No. Read Petition No. 14534 of 2021, चलिए, डेटेड 1904-2022 की स्तिती में है, और आप ये देख पा रहे हैं, कि ये सभी जो है, Counseling of Petitioner ये नाम वगेरा दिये गए हैं, ठीके हम देख लेते हैं, कि विशेश क्य हैं, तो आप नीचे देखें, कि this court on 10 अगस्त 2021 had state the entire selection list of selected candidate on the post of higher secondary teachers in subject of biology, ठीके, 10 अगस्त 2021 को इस्ते लागू कर दिया गया था, इस post पर, अब हर्ड on IA No. 2673-2022, an application seeking vacation of the interim order, अब interim order जो पास किया गया, उसके आधार पर यहां बात की गई है, तो श्री नीरस श्रीवास्ताव, learned council for petitioners, submits that, indeed, the requisite educational qualification for appointment as higher secondary teachers in biology, is that of botany oblique zoology, यानि कि बातनी अत्वा जोलोजी में से जो की, उसके appointment की यहां पर बात की जा रहे हैं, nevertheless, since the petitioner has run mycrology, जिसने petition लगाई थी, जिसने बाद दायर किया था, वो microbiology से MSC है, ठीक है, the same also shall be within the genus of biology, जो की biology का ही genus माना जाता है, उसकी ही एक branch या से subject माना जाता है, therefore, the rejection of the candidature of the petitioner for not fulfilling the requisite education qualification, तो इसके बारे में दोस्तों इसको illegal मानते हुए, कि जो requisite requirement थी, वह इसको fulfill नहीं करता, उनको verification में शामिल नहीं किया गया था, जैसा कि हम सब जानते हैं, चली, आगे देखते हैं, पर कॉंट्रा, श्री विजय सुंदरम, लंड, पैनल लॉयर्स, और रिस्पॉंडेंट्स, नमबर 1, 2, 3, इस्टेट, एंड, श्री विविएक जैन, लंड, काउंसल, फॉर रिस्पॉंडेंट्स, नमबर 4, समिट देट, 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 जी को इंक्लूब नहीं किया गया है, ऐसा इनका कहना है, माइकरो विजय को एक स्पेशलाइस्ट कोर्स माना गया है, जो कि बाइलोजी सब्जक्ट से सम्भन देते हैं, ठीक है, इस बाइट से इसल, नोट मैक इम एलिज़िबल, फुल्फिलिंग एडुकेशनल क्वालिफ to teach a student the set subject as higher secondary teachers. As such, there is direct nexus between requisite educational qualification and the purpose of appointment of higher secondary teachers. The prescribed qualification as such is in conformity with article 14 of the constitution of India. Micrology by itself cannot be said to be biology subject. इस subject को biology का subject नहीं कहा जा सकता. इस प्रकार की बात यहां पर की गई है. If for any reason, the same may be termed as allied subject. This by itself shall not be constituted as fulfilling the educational qualification. यानि कि इसको allied subject के रूप में जाना जाता है. यहां पर बात की जा रहे हैं दोस्तों मुखे रूप से microbiology की. अलांकि हम जानते हैं कि बायो technology, biochemistry और भी अन्य से subject हैं जिनकों की भरती प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया था. Besides, it is also submitted that at the instance of one such candidate, the entire list of selected candidates has been issued. एक candidate के जो रिट लगाने से दायर करने से याचिका, है ना, सभी candidate जो भी selected हुए थे उन पर इस्टे कर दिया गया था. As a result, teaching of biology subject in different schools is seriously geopard. यानि कि दोस्तों biology subject में इस्टे देने से जो विद्यारती हैं, उनकी पढ़ाई में निश्यत रूप से हास हो रहा है, उनका नुकसान हो रहा है. आगे कहते हैं कि upon hearing, learned counselling for parties, we find substantial force in the submission advanced by श्री विविग जैन, learned counselling for respondent no.4 and श्री विजे सुंदरम, पैनल लायर for respondent no.1, 2, 3, state and श्री उपेंदर यादाव, learned counsell for intervener selected candidate in biology history. चली, इनके बारे में बात कही है कि कौन-कौन petitioner से संबंदित है, जो भी रहे हैं. ठीक है, accordingly, IA no.2673-2022 stands allowed, the order passed by this code, दोस्तों, यहाँ पर महत्पून है, on 10 अगस 2021 is modified, यहाँ पर 10 अगस 2021 का order को modified किया गया है, और कहां तक modified किया गया है, वो भी आप देखें, to the extent that only one seat of higher secondary teachers of biology shall be kept vacant, यानि कि जिसने case लगाया है, उसकी seat को ही vacant माना जाएगा, and the remaining select list shall be implemented, और जो remaining selection list है, उस पर आगे कारवाही की जाए, with issuance of appointment letter जारी किये जाए, to each of the selected candidate, जो भी चैने तब रहती है, सभी के लिए, तो दोस्तों, इस्टे हटा लिया गया है, और एक seat को छोड़ करके, बाकि सभी candidates को न्यूकती देने की, यहाँ पर बात कही गई है, यहाँ पर decision किया गया है, जो कि यह modified order है, State Council seeks and is granted six week time to file reply, और इसका answer देने के लिए, छे सपता का समय दिया गया है, लिस्ट दा केस आफ्टर six week, और छे सपता के बाद में लिस्टिंग किया जाएगा, तो दोस्तों, इस परकार का decision एक परकार से सामने आया है, कि biology के subject पर से इस्टे हट गया है, और उनको newty देने की बात यहाँ पर की गई है, तो दोस्तों, बहुती महत्मून जनकारी है, और निश्यत रूप से जो दोनों decision आये हैं, एक तो जो प्रमुक समीती वनी हुई थी, विशेश समीती, उसका decision और दूसरा high code का, तो निश्य रूप से जो biology के allied subject बचे वाले अभ्यरती है, उनको newty देने की कारिवाही आगे आने वाले समय में निश्यत रूप से की जाएगी, और इसका रास्ता साब हो चुका है, तो दोस्तों, बहुती positive news निकल करके सामने आई है, और इसी के साथ में मिलते हैं फिर अगली वीडिय धन्यवाद, जय हिन्द, जय भारत चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चले हैं, जय हिन्द